जय हिंद all of you. Syllogism topic का यह लेसन नंबर थ्री है। इस लेसन थ्री में आज हम कुछ स्पेशल क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। इन स्पेशल क्वेश्चंस को स्टार्ट करने से पहले हम रिकॉल करते हैं, हमने लेसन वन में बेसिक कॉन्सेप्ट को समझा, लेसन नंबर टू में either or कॉन्सेप्ट को समझा। अब लेसन थ्री में हम इन्हीं के बेस पर कुछ हाई लेवल्स के क्वेश्चंस को देखेंगे। तो स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। तो फर्स्ट आपके पास कुछ ऐसा दिया हुआ है जिसमें हमारे पास तीन कथन हैं। तीन कथन के साथ साथ यहाँ पे निष्कर्ष कितने दिए गए हैं, चार निष्कर्ष दिए गए हैं। तो कथन को पढ़ के पहले हम वेन डायग्राम ड्रॉ करते हैं। तो फर्स्ट कथन में क्या दिया गया है, कोई पेड़ फल नहीं है। हमने देखा हमारे पास इतने सारे पेड़ हैं और इनमें से कोई भी पेड़ क्या नहीं है, फल नहीं है। क्लियर। फिर सेकंड में क्या बोला गया है, सभी फल स्टोन हैं। तो जितने भी फल हैं ये सब हमने क्या बना दिए, स्टोन बना दिए। क्लियर। थर्ड में क्या बोला गया है, सभी स्टोन बारिश हैं। जितने भी स्टोन हैं ये सब के सब क्या हो गए, बारिश बना दिए हमने। क्लियर। वेन डायग्राम सभी से बन जाएगा अब तो। चलिए अब निष्कर्ष हम एक एक रीड करेंगे, देन हम आंसर फाइंड करेंगे कौन सा ट्रू है कौन सा फॉल्स है। तो फर्स्ट निष्कर्ष में बोला गया है कोई स्टोन पेड़ नहीं है। स्टोन और पेड़ के मध्य में तो इंफॉर्मेशन नहीं है। क्यों नहीं है? संबंध तो अंदर वाले का ब्रेक हुआ है, बाहर वाले से हो भी सकता है नहीं भी हो सकता, इसलिए फर्स्ट निष्कर्ष क्या हो गया, फॉल्स। सेकंड, कोई बारिश पेड़ नहीं है। बारिश और पेड़ में तो इंफॉर्मेशन नहीं है, तो ये वाला निष्कर्ष भी क्या हो गया, फॉल्स। तीसरा, कुछ बारिश पेड़ हैं, कुछ बारिश फल हैं। चलिए बारिश से हमें फल में जाना है, मतलब बाहर से कहाँ जाना है, अंदर की ओर। तो शब्द कौन सा होना चाहिए, कुछ। यहाँ भी कौन सा दिया है, कुछ। तो ये वाला क्या हो गया निष्कर्ष, ट्रू हो गया, सही हो गया। क्लियर। फोर्थ पे आइए, कुछ बारिश पेड़ हैं, बारिश और पेड़ में तो इंफॉर्मेशन नहीं है, तो ये क्या होना चाहिए, फॉल्स। इतना क्लियर है। अब हम एक बार either or कंडीशन को याद करते हैं, क्या वो इस सब में अप्लाई हो रही हैं। तो हमने देखा सेकेंड और फोर्थ वाले निष्कर्ष में ऑब्जेक्ट सेम है, नेगेटिव सेंस पॉजिटिव सेंस, और दोनों के मध्य में कोई इंफॉर्मेशन नहीं है फिगर में। इट मीन्स इनके मध्य में क्या चलेगा, या तो दूसरा सही है या तो चौथा सही है। तो फाइनल आंसर क्या बनेगा, दूसरा या चौथा सही है, साथ ही साथ क्या सही आया है, तीसरा निष्कर्ष सही आया है हमारा। तो ऐसे ऑप्शन में टिक करेंगे जहाँ पे दूसरा या चौथा एवं तीसरा निष्कर्ष भी सही है। क्लियर हो गया। चलिए सेकंड सम पे आते हैं हम। सेकेंड सम जो दिख रहा है ये special question है, मैं आपको पहले से हिंट कर दूं, बहुत ही ध्यान से अटेम्प्ट करना इस सम को। पहले हम फिगर ड्रॉ करते हैं, मतलब वेन डायग्राम बनाते हैं। कथन के अनुसार पहला बोला गया है कोई समूह आदमी नहीं है। हमने देखा हमारे पास जितने भी समूह हैं कोई समूह क्या नहीं है, आदमी नहीं है। क्लियर। देन सभी आदमी क्या हैं, जानवर। तो जितने भी आदमी हैं हमने क्या बना दिए, जानवर। क्लियर। फिर बोला सभी जानवर क्या हैं, पेड़। तो जितने भी जानवर हैं हमने क्या बना दिए, पेड़। क्लियर। फिर बोला गया सभी पेड़ क्या हैं, जड़। तो जितने भी पेड़ हैं हमारे पास ये सबके सब क्या बना दिए हमने, जड़ बना दिए। बना पाएंगे वेन डायग्राम, डेफिनेट बन जाएगा सभी से। अब निष्कर्ष हम टैली करते हैं, कोई समूह पेड़ नहीं है। समूह और पेड़ देखिए कहाँ है फिगर में, मैं पहले कलर चेंज कर लूं। चलिए, ये है समूह और ये है पेड़, इनके मध्य में इंफॉर्मेशन नहीं है, संबंध किसका टूटा है, अंदर वाले से। तो ये क्या हो गया, फॉल्स। क्लियर। दूसरा देखिए, सभी आदमी पेड़ हैं, सभी आदमी पेड़ हैं, अंदर से हम कहाँ आ रहे हैं, बाहर की ओर, तो क्या होना चाहिए, सभी। यहाँ पे कौन सा शब्द दिया है, सभी, तो ये क्या हो गया, सही। क्लियर। तीसरा, कम से कम कुछ समूह पेड़ हैं, समूह और पेड़ में तो इंफॉर्मेशन नहीं है, तो ये क्या हो गया, फॉल्स। क्लियर। फोर्थ पे आइए, सभी पेड़ समूह हैं, पेड़ और समूह में तो इंफॉर्मेशन नहीं है, तो ये भी क्या हो गया, फॉल्स हो गया, फॉल्स। अब हम इस निष्कर्ष को ध्यान से देखेंगे तो हमें यहाँ पे either or की कंडीशन एक बार चेक करनी होगी। तो हम देखते हैं either or कंडीशन यहाँ पे दो जगह बन रही हैं, ध्यान से देखिए, फर्स्ट वाले में और फोर्थ वाले में देखिए ऑब्जेक्ट सेम है, समूह पेड़, पेड़ समूह, माइनस मतलब नेगेटिव सेंस, पॉजिटिव सेंस, और दोनों में कोई संबंध नहीं है फिगर में, है क्या, नहीं है, तो इनके मध्य में क्या चलना चाहिए, either or. पर मैंने उस वाले लेसन में आपको एक नोट लिखवाया था, हमारे पास कोई और सभी ये दो शब्द एक साथ नहीं होने चाहिए, ये दोनों शब्द एक साथ मिल गए इस वाले निष्कर्ष में, इसलिए इनके मध्य में either or नहीं चलेगा। either or की कंडीशन इनके मध्य में वैलिड नहीं मानी जाएगी। क्लियर हो गया। अब एक और जगह आप देख रहे होंगे तो आपको दिखेगा कि यहाँ पे either or बन सकता है। क्रॉस चेक कर लेते हैं। हम वन और थर्ड स्टेटमेंट को देखें, यहाँ पे सेम ऑब्जेक्ट है, समूह पेड़ समूह पेड़, नेगेटिव सेंस, पॉजिटिव सेंस, दोनों में कोई इंफॉर्मेशन नहीं है। इट मीन्स इनके मध्य में बन जाएगा either or की कंडीशन। तो फाइनल आंसर क्या निकलेगा? दूसरा सही है, साथ ही साथ पहला या तीसरा सही है। क्लियर हो गया सबको? यहाँ पे दो जगह either or की कंडीशन बन रही थी, परंतु हमको ध्यान से देखना होगा। जो नोट मैंने लिखवाया है उसको आप याद रखिए, either or में सभी और कोई का कभी पेयर नहीं बनता है, तो हमने यहाँ पे कोई और सभी का पेयर नहीं लिया। क्लियर है? तो हमने क्या बनाया आंसर? सेकंड सही है, साथ ही साथ पहला और तीसरा सही है। क्लियर? बहुत ध्यान से करिए, ये सब एग्जाम्स में आए हुए सम है, बिल्कुल भी मिस्टेक नहीं होनी चाहिए आपसे। वही इजी कॉन्सेप्ट हम अप्लाई कर रहे हैं जो हमने बीते लेक्चर्स में देखे हुए हैं। चलिए नेक्स्ट सम पे आते हैं हम। तो इस सम में क्या दिया गया है? सभी अंक ग्रेड हैं। हमने देखा जितने भी अंक हैं हमारे पास वो सबके सब क्या होने चाहिए? ग्रेड। फिर कोई ग्रेड स्कोर नहीं है, ग्रेड और स्कोर के मध्य संबंध ब्रेक कर दिया। सभी पत्र क्या है? स्कोर। जितने भी पत्र हैं वो सबके सब क्या होने चाहिए? स्कोर। ये देखिए अंदर बिठा लिया हमने। सभी स्कोर क्या है? चरित्र। तो जितने भी स्कोर हैं ये सबके सब क्या बन गए? चरित्र बन गए। क्लियर? फिगर बना पाएंगे आप सभी, डेफिनेट बन जाएगा। अब हम मिलाते हैं एक एक निष्कर्ष को। कम से कम शब्द में मैंने बोला है, आपको कंफ्यूज नहीं होना है, ये हमारे लिए यूजलेस डेटा है। तो हम कहाँ से रीड करेंगे? कुछ पत्र ग्रेड हैं, पत्र और ग्रेड, इनके मध्य में तो संबंध टूटा हुआ है, क्योंकि जब बाहर वाले का संबंध टूटा है तो अंदर वाले का संबंध भी क्या है? टूटा हुआ है। संबंध टूटे होने पे पॉजिटिव वाले क्या हो जाएंगे? फॉल्स। याद आ गया? चलिए सेकंड पे आइए, कम से कम को हटा दीजिए। अब पढ़िए, कुछ स्कोर ग्रेड हैं, स्कोर और ग्रेड के मध्य में तो संबंध टूटा हुआ है, तो ये भी क्या हो गया? फॉल्स। क्लियर? थर्ड वाले पे आइए, कम से कम को हटा दीजिए। कुछ चरित्र अंक हैं, कुछ चरित्र अंक हैं। अब ये देखिए, संबंध तो अंदर वाले से टूटा है, बाहर वाले का हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है, मतलब इंफॉर्मेशन नहीं है, तो क्या हो जाएगा? फॉल्स। क्लियर? फोर्थ पे आइए, कुछ चरित्र पत्र हैं, चरित्र से हम कहाँ जा रहे हैं? पत्र की ओर, मतलब बाहर से कहाँ जा रहे हैं? अंदर। तो यह निष्कर्ष क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। क्लियर हो गया? याद आ गया कॉन्सेप्ट। तो फाइनल आंसर क्या बनेगा? केवल और केवल चौथा निष्कर्ष क्या है? सही है। क्लियर? चलिए नेक्स्ट सम पे आइए। कुछ पत्ती फल हैं, हमारे पास जितनी भी पत्ती हैं इनमें से कुछ पत्ती क्या होनी चाहिए? फल होनी चाहिए।
क्लियर? फिर क्या बोला है, सभी शाखा क्या है, फल। तो जितने भी शाखा हैं ये सभी क्या होने चाहिए, फल होने चाहिए। क्लियर? कुछ जड़ क्या है, शाखा। जड़ और शाखा को जोड़ दीजिए, ये लीजिए कुछ का संबंध बना दीजिए, बन गया फिगर आप सभी से। अब निष्कर्ष मिलाते हैं हम सभी। तो हमने आपको बताया है कम से कम शब्द हमारे लिए यूजलेस होता है, तो इसको हटा दीजिए। क्या बचा, कुछ जड़ फल हैं। जड़ और फल के मध्य में संबंध बन चुका है क्योंकि वो आपस में कुछ शब्द से जुड़ चुके हैं, तो यह निष्कर्ष क्या हो गया, ट्रू। क्लियर? फिर हमने देखा सेकंड वाले में कुछ शाखा पत्ती हैं, शाखा पत्ती में तो इंफॉर्मेशन नहीं दिख रही है हमें, तो ये क्या हो जाएगा, फॉल्स। फिर कोई पत्ती शाखा नहीं है, इंफॉर्मेशन नहीं दिख रही, तो क्या हो जाएगा, फॉल्स। फोर्थ वन, कुछ पत्ती जड़ हैं, पत्ती और जड़ में भी इंफॉर्मेशन नहीं है फिगर में, तो ये क्या हो जाएगा, फॉल्स। अब हम क्या चेक करेंगे, क्या either or अप्लाई हो रहा है, तो हम इसको चेक करते हैं, तो हमको सेकेंड और थर्ड मिलेगा स्टेटमेंट, जहाँ पे ऑब्जेक्ट कैसे मिले हमें सेम, एक का सेंस पॉजिटिव एक का सेंस नेगेटिव, दोनों में कोई इंफॉर्मेशन नहीं है। ये है शाखा और ये है पत्ती, तो क्या बन जाएगा इनके मध्य में, either or. It means final answer क्या बनेगा, पहला तो सही है, साथ ही साथ दूसरा या तीसरा सही है। क्लियर हो गया? आगे आपको समझ में अच्छे से मैंने इनको स्पेशल सम क्यों बोला है, हमें बहुत ध्यान से एक बार क्रॉस चेक करना होगा एग्जाम्स में। क्लियर? चलिए अगले सम पे आते हैं हम। कथन आपके स्क्रीन पे आ चुके हैं, उसके नीचे निष्कर्ष भी दिए हैं। ये सम मैं आपको एज आ होमवर्क दे के जा रहा हूँ, आप होमवर्क सॉल्व करिए, इस सम को सॉल्व करिए, हंड्रेड परसेंट सबके आंसर सही आने चाहिए। क्लियर? क्योंकि हमने अच्छे से प्रैक्टिस की हुई है। आप इसका आंसर मुझे सेंड करिएगा, नहीं तो मैं इसका आंसर आपको सॉल्व कर दूंगा। इसके बाद हमको एक केस और स्टडी करना है पॉसिबिलिटी का। वह पॉसिबिलिटी बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट माना जाता है syllogism का, उसके लिए मैं सेपरेट वीडियो बना के दूंगा आपको, तो आपको सभी कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर हो जाएंगे। तब तक के लिए जय हिंद, ऑल ऑफ यू।